नमस्ते मित्रों और मित्राणियों, आज के लेक्चर में हम लोग बर्नौली इक्वेशन के बारे में सीखेंगे। लीनियर इक्वेशन हम लोगों ने कर लिया है समाप्त, अब हम लोग बढ़ते हैं आगे बर्नौली इक्वेशन पे। तो जरा गौर फरमाइएगा, बर्नौली इक्वेशन आपको अगर इस फॉर्मेट में, मतलब कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन अगर इस फॉर्मेट में कहीं आपको दिख रहा हो तो समझ जाइएगा वो क्या है, वो है आपका Bernoulli equation. dy by D x, गौर से देखिए, गौर से देखिए इस चेहरे को, मैं इसे थोड़ा इधर कर देता हूं। Dy by dx plus py is equal to q dot y to the power of n। आपको ये फॉर्मेट का आपका इक्वेशन होना चाहिए, जहां पे p और q क्या होने चाहिए, p and q are functions of x only और कांस्टेंट। P और q सिर्फ और सिर्फ x के फंक्शंस होने चाहिए या फिर कोई कांस्टेंट हो सकता है, ठीक है। तो अगर आपको फॉर्मेट कुछ डिफरेंशियल इक्वेशन इस तरह का दे दिया रहे तो समझ जाना वो बर्नौली इक्वेशन वाला प्रॉब्लम है, उसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। मैं फिर से बार-बार बता दे रहा हूं कि डिफरेंशियल इक्वेशन चाहे ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन हो चाहे पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन हो, प्रैक्टिस जब आप करोगे रिगोरसली, रिलीजियसली, तब आपको आइडेंटिफाई करने में सुविधा हो जाएगा कि कौन सा प्रॉब्लम किस टाइप का है। इस दोनों में यही चैप्टर, मतलब यही चैलेंजिंग है और कुछ नहीं है। मतलब ये दोनों कोर्सेस में ओडी पीडी में आपके बस यही चैलेंज है कि पहचानना कौन सा प्रॉब्लम किस टाइप का है। अगर आप ये कर पाते हो तो अच्छी बात है, नहीं कर पाते हो तो फिर से आपको करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। आप शॉर्टकट नहीं मार सकते कि आपने दो चार सवाल बना लिए और फिर बोलोगे नहीं मेरा हो गया ओडी, नहीं होता वैसे। आपको पहले कॉन्सेप्ट सीखने हैं ओडी के पूरे, पीडी के पूरे कॉन्सेप्ट सीखने के बाद आपको बहुत सारे क्वेश्चंस आपको अलग-अलग जगह से आपको सॉल्व करने हैं। तो जैसे ही हमारा कोर्स कंप्लीट होगा तो मैं आपको sufficient number of questions practice करा दूंगा क्लास में ही, ठीक है। तो उसका भी आप टेंशन छोड़ दीजिए। हालांकि आप अपने लेवल पे, जैसे मैं हमेशा बताता हूं कि आपको बुक्स के क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं, हंड्रेड परसेंट सॉल्व करने हैं, ठीक। आप मेरे से पढ़ रहे हो तो जैसा मैं बोल रहा हूं वही आप फॉलो करोगे, अगर नहीं पढ़ रहे हो तो आप कहीं पे भी कुछ भी करो, लेकिन अगर आप मेरे अंडर गाइडेंस के अंडर में हो तो स्ट्रिक्ट रूल है कि सर ने जो पढ़ाया है कॉन्सेप्ट सर ने सिखा दिया, लेकिन मुझे जो क्वेश्चंस बनाने हैं वो स्टैंडर्ड बुक से बनाने हैं, नो शॉर्टकट्स। मैं किसी को शॉर्टकट नहीं मारने दूंगा और नहीं मारने देता हूं, ठीक है। तो बहुत लोग बोलते हैं सर आप पीडीएफ प्रोवाइड, हाँ प्रोवाइड करेंगे बाद में, पहले आपका फाउंडेशन रेडी हो रहा है अभी, अभी आप सीख रहे हो, सीखने के टाइम में गाइड से पढ़ना या फिर आप पीडीएफ से पढ़ देना, नोट्स ना, आप खुद से समझो, खुद से नोट्स प्रिपेयर करो क्लास अटेंड करके, तब वो फायदेमंद है। चम्मच में पहना, मतलब चम्मच में डाल करके और फिर खीर मुंह में डालना, वो चीज़ ना होगा मेरे से कि हाँ पढ़ा दिया वो चीज़ कर लिया। मैं पर्पस मेरा सिर्फ वो सिखाना ही नहीं है, मतलब सिर्फ पढ़ाना नहीं है कि हाँ ये चीज़ कर दिया, आपको सिखाना भी है और अच्छे से तैयार करना है, ठीक है।
इसीलिए मैं बता देता हूँ, आप बोल मैं हार्श लग सकता हूँ, आप मुझे कुछ भी बोल सकते हो, मैं थोड़ा सा और रूड भी लग सकता हूँ कि सर आप कैसे बोल देते हो कि आप बुक से भी सॉल्व करो सर, और तो बहुत सारे टीचर्स हमको बता देते हैं सब कुछ अच्छे से मक्खन लगा करके खिला देते हैं, तो मैं और सब नहीं हूँ वैसे, मैं अलग है, मेरा पढ़ने का स्टाइल भी पढ़ाने का भी स्टाइल, तो मैं एकदम अलग हूँ, इसलिए मैं बता देता हूँ। और अलग हूँ मतलब थोड़ा सा वियर्ड हूँ, बकवास हूँ और मतलब तुच्छ प्राणी हूँ, मुझे बड़ा नहीं बनना है, मैं छोटा आदमी ही रहना चाहता हूँ, मैं छोटा ही हूँ। और छोटा आदमी जो होता है ना वो एकदम ग्राउंड लेवल पे होता है और हर किताब को जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं चाट जाता है, वहां के एक एक प्रॉब्लम को चुन चुन के बनाता है, तभी वो अंदर से कॉन्फिडेंस आता है कि उसने ये चीज पढ़ा है। इसलिए मैं स्टार्टिंग में ज्ञान दे दे रहा हूं बार बार, क्योंकि बहुत सारे लड़के और लड़कियां पहली बार देखते हैं वीडियो, फिर लास्ट में जाकर के पूछते हैं कि सर आपने ये क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया। तो स्टार्टिंग में एक वैधानिक चेतावनी है कि आपको लेक्चर अटेंड करने हैं, साथ ही साथ आपके बुक के सॉल्व्ड प्रॉब्लम्स और एक्सरसाइज प्रॉब्लम्स करने ही हैं, आप उससे डिनाई नहीं कर सकते हो। लेकिन जैसे ही कोर्स हमारा कंप्लीट होगा उसके बाद फिर मैं आपको सेलेक्टेड और बहुत सारे क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस कराऊंगा। इसलिए अभी प्राइम फोकस सिलेबस कंप्लीट करना, कॉन्सेप्ट सीखना, हमारा बेस तैयार करना, पूरे के पूरे तेरह जितने भी कोर्सेज हैं, तेरह चैप्टर्स हैं UPSC Mathematics में। ज्ञान हो गया। Dy by dx plus py is equal to q y to the power of n, ये फॉर्मेट का आपको कोई इक्वेशन रहेगा तो आप पहचान लोगे कि ये मेरा बर्नौली इक्वेशन है। P और q जो है वो फंक्शन किसके होने चाहिए, x के फंक्शंस होने चाहिए। अब इसमें देखो स्टेप बाय स्टेप आपको करना क्या है। सबसे पहले q के साथ में जो कुछ भी रहेगा ना उसी से आप पूरा इक्वेशन डिवाइड कर दो। यहां पे y to the power of n है तो पूरे इक्वेशन को मैंने y to the power of n से डिवाइड कर दिया। तो यहां पे क्या हो जाएगा, one by y to the power of n, फिर p by y to the power of n minus one. कैसे हुआ, y के पावर वन है, नीचे में y power n है, है ना। तो फिर क्या होता है, नीचे में क्या करो, पावर्स जब डिवाइड होते हैं बेस सेम रहता है, पावर्स क्या हो जाता है, डिवीजन करते हो तो पावर सब्ट्रैक्ट होता है। तो यहां पे क्या हो जाएगा, n minus one हो जाएगा। ऊपर में पावर, ऊपर में पावर है वन, हमको पता है बहुत लोग नहीं जानते होंगे, बहुत लोग कंफ्यूज होंगे। अरे देखो y के पावर में वन है और नीचे में पावर n है, तो इसको क्या लिखा जाएगा, क्या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं वन माइनस एन, बोलो बोलो। अरे देखो वन माइनस एन है तो क्या हम इसको ऐसे नहीं लिख सकते, y के पावर है minus of n minus one. अब माथे में अगर माइनस है तो नीचे क्या चला जाएगा, one by y to the power of n minus one. वही चीज तो है यहाँ पे, y to the power of n minus one. मुझे बताना पड़ता है क्योंकि बहुत सारे होता है ना कि उनको ये भी नहीं पता होता।
ऐसे मतलब गलती नहीं है उनकी कि पता नहीं होता, क्योंकि हर बैकग्राउंड वाले स्टूडेंट्स देख रहे हैं ना, तो इसलिए थोड़ा मैं बता दे रहा हूँ। अब देखिए, जैसे ये वाला चीज आपको पता चल गया, फिर आपको क्या करना है, P के साथ में जो कुछ भी है, यहाँ पे क्या है one by y to the power of n minus one, इसको आप z मान लो। P के साथ में जो कुछ भी है क्या है, one by y to the power of n minus one, तो one by y to the power of n minus one को क्या माना, z मान लिया। तो यहाँ से आप z को क्या लिख सकते हो, मल्टीप्लाई कर दो तो, तो z क्या बन जाएगा, देखो इधर ये पलटेगा ना, ये पलटा, वो n minus one है तो पलट के कहाँ जाएगा, ए पलट वन माइनस एन गया, तो z is equal to y to the power of one minus n. आपको ये वाला अजम्पशन लेना है। जब आपने ये अजम्पशन लिया तब आप क्या करोगे, दोनों साइड आपको डिफरेंशिएट करना है y के रेस्पेक्ट में। तो देखो डिफरेंशिएट किया है dz by dy, लिखा है यहाँ पे dz by dy, इसका डिफरेंशिएट करो y के रेस्पेक्ट में तो बोलोगे सर ये पावर जो है ना कोएफिशिएंट में आ जाएगा और y के पावर में वन माइनस एन माइनस वन हो जाएगा, तो वन माइनस वन ये तो कट गया, बचेगा क्या माइनस एन, तो आ गया माइनस एन। आई बात समझ में? तो यहाँ से आप dz को क्या लिख सकते हो, dz को लिख सकते हो कुछ इस तरह से, ठीक ठीक <coughs> सॉरी, तो dz को लिख सकते हो one minus n y to the power of minus n multiplied with dy। अब क्या करो, dx के रेस्पेक्ट में ले लो, तो इधर dz by dx हो गया is equal to one minus n y to the power of minus n, यहाँ पे आ जाएगा dy by dx। अब सुनो गौर से, dy by dx आपको मिल चुका है ये वाला कुछ फॉर्मेट। तो फाइनली आपको ये चीज रूल याद रखना है कि हमको दिया रहेगा क्वेश्चन dy by dx वगैरह इस फॉर्मेट में। बर्नौली इक्वेशन अगर रहेगा तो सबसे पहले जो q के साथ में है उससे हम पूरा थ्रू आउट डिवाइड करेंगे, P के साथ में जो कुछ भी है उसको हम लोग z मान लेंगे और वहाँ से हम लोग dz by dx निकालेंगे। dz by dx को हम लोग dy by dx के टर्म्स में लिखेंगे और फाइनली dy by dx का रिलेशन आपको z के टर्म्स में डालना है, क्योंकि आपका अजम्पशन क्या लिया है z के टर्म्स में। तो बेसिकली हम लोग कर क्या रहे हैं, इसको डायरेक्ट हम सॉल्व नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ बहुत झमेला है। अगर y के पावर में नहीं होता तब हम तो बोल सकते थे ये तो मेरा लीनियर इक्वेशन है, लेकिन यहाँ के पावर में मल्टीप्लाई हो गया y to the power of n, जो इसका गेम खराब कर दिया कर दिया। तो अब क्या करेंगे, इसको हम लोग थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए x और y के टर्म्स में नहीं, सबसे पहले हम इसको z के टर्म्स में कन्वर्ट कर देंगे। इसीलिए dy by dx को कन्वर्ट किया जा रहा है dz by dx के टर्म्स में। तो यहाँ पे ये वाला रिलेशन आपको याद रखना है। So dy by dx is equal to 1 by n 1 minus n y to the power of minus n dz by dx। हालाँकि याद नहीं रखना कि क्वेश्चन पे डिपेंड करता है, आपको रूल पता चलना चाहिए। अब क्या करना है, ये वाला जो चीज है आपने फाइंड कर लिया dy by dx is equal to this, इसको आप इक्वेशन नंबर 1 में पुट कर दो, इस वाले इक्वेशन में।
ये इक्वेशन नंबर वन, इसमें आप पुट कर दो, तो dy by D x के जगह पे क्या डालोगे, ये वाला पोर्शन। तो जैसे आपने ये चीज डाला तब क्या बन जाएगा, ये इक्वेशन नंबर वन मेरा ये है, one by y to the power of n into d y by d x plus p by y to the power of n minus one is equal to q. D y by d x के जगह पे ये पुट कर दीजिए, क्योंकि आपने पता है d y by d x ये है, तो d y by d x के जगह पे ये डाल दो। बाकी का one by y to the power of n minus one तो जानते हो जेड होता है, पी का बदले पी लिखा, और one by y to the power of n ये तो रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, क्यू है क्यू, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे पूरी तरह से तो क्या कन्वर्ट किए हम लोग, हम लोग बेसिकली घुमा फिरा करके इतना तामझाम करके हम एक लीनियर इक्वेशन डेवलप कर लिए। क्या किए, एक लीनियर इक्वेशन डेवलप कर लिए। देखो हमको dy by d x plus p y, p, ये क्या था, dy by d x plus dy by d x plus p y is equal to q y to the power of n. आपको जो झमेला क्रिएट कर रहा है ना, वो ये वाला पोर्शन झमेला क्रिएट कर रहा है। इसको भगाने के लिए आपने इसको कन्वर्ट कर दिया लीनियर के फॉर्मेट में, तो बस हो गया। यहाँ पे लीनियर के फॉर्मेट में देख लो पूरी तरह से हो चुका है कन्वर्ट, ये बन गया है। यहाँ पे आपने कुछ इधर उधर किया और कंपेयर करके P1 के जगह पे आ जाएगा वन माइनस एन पी और P2 के जगह पे, सॉरी Q1 के जगह पे आ जाएगा वन माइनस एन क्यू। ठीक, अब फिर आप तो जानते हो लीनियर इक्वेशन कैसे सॉल्व करते हैं हम लोग। आप जानते हो सॉल्यूशन होता है z into integrating factor is equal to integration of Q one into integrating factor d x plus c, ये होता है where I F is equal to E to the power of integration P one d x. सब कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन सेम। आपका ये लीनियर इक्वेशन हुआ करता था, इसको जैसे सॉल्व करते हैं वैसा ही रूल है। आपको बस स्विच करना है बर्नौली को लीनियर के टर्म्स में कन्वर्ट। ठीक है, फिर put the value of z in the final equation and then integrate. यहाँ पे जो आपने कुछ कुछ किया है जेड के टर्म्स में, इसको आप कन्वर्ट कर दो, वो जो आपका प्रीवियस अजम्पशन था, और फिर फाइनली इसको इंटीग्रेट कर दो, सॉल्व कर दो, हो जाएगा, काम हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे ओके, चलिए इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। इक्वेशन है मेरे पास x cube y square plus x y is equal to d x, और इसका सॉल्यूशन ये आना चाहिए, तो इसको हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। देखो कैसे सॉल्व करेंगे, सीखो। क्वेश्चन नंबर है वन आपके पास, x cube y square plus x y is equal to d y by d x. तो सबसे पहले तो आप लीनियर या बर्नौली उसका फॉर्मेट पहले लिख लो। तो हमको पता है कि लीनियर का फॉर्मेट होता है d y by d x plus p y is equal to q, ये लीनियर का फॉर्मेट होता है। और बर्नौली का क्या फॉर्मेट होता है, d y by d x, d y by d x plus p y is equal to q y to the power of n.
ये होता है लीनियर, ये होता है बर्नौली। अब आपको नहीं पता, फॉर एग्जांपल क्योंकि हम लोग बर्नौली पढ़ रहे हैं इसलिए हमको पता है ये बर्नौली का प्रॉब्लम है, लेकिन अगर आपको नहीं पता रहेगा तो क्या करोगे, बोलोगे अच्छा ठीक है चलो देखते हैं मिला जुला के क्या फॉर्मेट बनता है। तो इस वाले इक्वेशन को हम पहले लिखेंगे, देखते हैं ये वाला फॉर्मेट में आता है या ये वाला फॉर्मेट में डिप करके आता है। तो इसको लिखते हैं हम dy by D x, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में तो इधर लिखा dy by D x इधर लिख दिया, और समथिंग इनटू वाई जाना चाहिए, तो हम इसको क्या करते हैं माइनस एक्स वाई कर देते हैं। तो इसको हम माइनस एक्स वाई कर दिए इज इक्वल टू, ये इधर चला गया राइट हैंड साइड में, उसको छोड़ दो कोई दिक्कत नहीं। इसको कर देते हैं हम क्या, x cube y square, x cube y square, ठीक है। अब थोड़ा सा कंपेयर करके देखना तो बुआ, पी और क्यू क्या होना चाहिए, सिर्फ एक्स का फंक्शन होना चाहिए या फिर कांस्टेंट होना चाहिए। dy by d x, dy by d x है, y के जगह पे y है तो कोई दिक्कत नहीं। मैंने इधर से कंपेयर किया तो मुझे दिख रहा है कि p तो हमको डायरेक्ट मिल जा रहा है माइनस एक्स, देखो देखो p तो हमको डायरेक्ट मिल जा रहा है माइनस एक्स, और साथ ही साथ हमको q जो है ना, q हमको पता था कि सिर्फ x का फंक्शन हो सकता है या कांस्टेंट हो सकता है, y का नहीं हो सकता, तो यहाँ पे तो y ही जा रहा है। लेकिन हमने ये भी सीखा है कि बर्नौली में y पावर समथिंग कुछ रहता है, तो अब तो ये क्लियर हो गया 100% कि ये वाला जो है ये लीनियर तो है नहीं, ये आ गया आपका बर्नौली। अब इस बर्नौली में dy by D x के जगह पे dy by d x, p के जगह पे माइनस एक्स तो लिखा, q के जगह पे आपको क्लियरली दिख रहा है कि x क्यूब होना चाहिए और y के पावर में n के जगह पे आपको दिख रहा है y स्क्वायर होना चाहिए। तो जब आप इसका कंपेयर करोगे तो q आपको क्या मिल जाएगा, q मिल जाएगा आपको x cube, q is equal to हो गया x क्यूब, और y पावर n बराबर y स्क्वायर, तो यहां से आपको n का वैल्यू मिल गया है 2। यहां तक समझ में आया? कंपेयर करके आपको बस इतना कुछ करना है। अब फाइनली गौर से देखिए, मैंने क्या बताया था, पहला स्टेप है कि q को अकेला रख दो, तो यहां पे x क्यूब है तो इसको आप अकेला छोड़ दो, इसके साथ जो कुछ भी है उससे आप थ्रू आउट डिवाइड कर दीजिए। तो यहां पे y स्क्वायर है तो हम काम करते हैं वन बाई वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई या फिर वाई स्क्वायर से डिवाइड, जो बोलना है बोलो। तो यहां पे one by y square d y by d x हो गया माइनस, अब देखो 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 x y divided by y square is equal to x cube y square divided by y square. इसको भगाना ही था तो काट दिए। यहां पे आप क्या लिखा जा सकता है, वन बाई वाई स्क्वायर लिखेंगे, dy by D x लिखेंगे, कुछ करना चाहिए था हमको। Y और ये कर देते हैं तो क्या होता है, इसको तो हम लिख सकते हैं वन माइनस, देखो यहाँ पे ये तो कटेगा ना, क्या बचेगा, y बचेगा, वन बाय वाई हो गया। तो हम एक काम कर रहे हैं, इसको हम लिख दे रहे हैं minus one by y into x, minus one by y into x is equal to x cube. बात आ गई समझ में? अब आपके पास ऑप्शन है क्या, देखो आपने क्या किया था, जैसे ही आपने डिवाइड कर दिया था थ्रू आउट, फिर आपने कुछ एज्यूम किया था। देखो देखो गौर से, कीप क्यू अलोन, ये कर दिया है मैंने काम। अब आपको एज्यूम करना है पी के साथ में जो कुछ भी है उसको आपको z पकड़ना है, और वहां से आप dz by dy find कर, sorry dz by dy find करोगे, y को इधर भेजोगे, फिर यहां से dz by dx को dy by dx के टर्म्स में आपको कन्वर्ट करना है। तो ये चीज आप यहां पे इसको करो। देखो यहां पे क्या अज्यूम करना है आपको, यहां पे आपको अज्यूम करना है let z is equal to minus one by y, कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें। तो यहां पे आपने क्या अज्यूम किया करना है, let z is equal to one by y. अब देखो यहां पे दोनों साइड डिफरेंशिएट कर दो y के रेस्पेक्ट में, तो क्या लिखोगे dz by dy, यहां पे लिखेंगे dz by dy is equal to minus of dz by sorry d dy of one by y, minus के बदले minus d d x of one by x क्या होता है, minus one by y square, तो लिखेंगे minus one by y square हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया तो वन बाय वाई स्क्वायर हो गया, ठीक है ना। अब क्या करना है, यहां से देखिए गौर से देखिए, dz को लिखा जा सकता है वन बाई वाई स्क्वायर रहने दो और dy को इधर भेज दो और यहां पे लिख दो dx। यही सब्स्टिट्यूशन आपको करना है, मतलब जहां पे आपको one by y square d y by d x दिख रहा होगा वहां पे आपको पट से dz by D x को बैठा देना है। तो आप एक गौर, एक चीज गौर किए हो कि यहाँ पे देखो गौर से कि one by y square d y by d x है ना, तो इस पूरे टर्म के लिए क्या बैठाएंगे, dz by D x बैठाएंगे। तो यहाँ पे हम डाल रहे हैं dz by D x इसके बदले, और क्या अज्यूम था, z के बराबर one minus one by y, तो यहाँ पे माइनस वन बाई वाई के बदले z लिखेंगे, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो प्लस जेड एक्स लिख दोगे, और राइट हैंड साइड में क्या है आपका एक्स क्यूब है, कोई दिक्कत नहीं। क्या आपका कन्वर्ट हो चुका है ये लीनियर इक्वेशन में? बिल्कुल कन्वर्ट हो चुका है ये, गौर से देखो आपका लीनियर इक्वेशन का फॉर्मेट हुआ करता था D हम z के टर्म्स में लिख दे रहे हैं या फिर उसी के तरह जैसे याद किए हो, d, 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 d y by d x plus p y is equal to q, ये है ना। तो अगर इस चीज को हमको z के टर्म्स में लिखना रहेगा तो हम क्या लिखेंगे, हम बोलेंगे d z by d x plus यहां पे y है, यहां पे y है, तो इसका मतलब यहां पे पी जेड होना चाहिए इज इक्वल टू क्यू, और q, p और q फंक्शंस ऑफ x या कांस्टेंट, यहां पे भी p और q फंक्शंस ऑफ x या कांस्टेंट। अब जरा कंपेयर करो तो इस वाले इक्वेशन को और इस वाले इक्वेशन को कोई सिमिलैरिटी मिल रही है? बोलोगे sir d z by d x तो ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं, p का वैल्यू हमको पता चल जा रहा है, यहाँ पे z है, यहाँ पे z है, यहाँ पे p है, यहाँ पे x है, तो हमको दिख गया कि p का जो वैल्यू है ये तो और कुछ नहीं है, x है। साथ ही साथ q जो है ना सर वो x क्यूब है, तो q क्या है, q हो गया हमारा x क्यूब। बस खेल खत्म। लीनियर इक्वेशन है, आपको p पता है, आपको q पता है, क्या आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते? सॉल्व कर सकते हैं। इसका सॉल्यूशन क्या होता है, लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन क्या होता था, इसका बता दे रहे हैं। तो y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता था is equal to integration, integration q into integrating factor किसके रेस्पेक्ट में, x के रेस्पेक्ट में, यही चीज होता था। यहां पे भी लिखा है ना, देखो कहां गया सॉल्यूशन, ये रहा, something into integrating is equal to this plus c, y into integrating factor is equal to q into integrating factor with respect to this plus c। ये जनरल, आ, लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन हुआ करता था। इसके टर्म्स में कैसे लिखेंगे, क्योंकि z का टर्म्स में, तो z के टर्म्स में सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, ये और कुछ नहीं, z into integrating factor, z into integrating factor is equal to integration q into integrating factor with respect to x plus c। बस बात खत्म, वही चीज तो है यहाँ पे, z into integrating factor is equal to integration q1 is equal to integrating factor, uh, into dx plus c। यहाँ पे q1 क्या मतलब आपने इस चीज को कन्वर्ट कर लिया। देखो यहाँ पे p1 को क्या कर दिया, p के टर्म्स में लिखा है, और q1 को क्या लिखा है, q के टर्म्स में लिखा है। तो यही चीज हम कर देते हैं। यहाँ पे आपका, अ, p1 आ जा रहा है 1 माइनस एन इंटू पी, और q1 क्या आ जा रहा है 1 माइनस एन इंटू क्यू। तो इसको देखो, फॉर्मेटिंग देखो इसका, P आ गया है ये और Q आ गया है ये, इसको सॉल्व करो। Z और इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होता है, ये आपने सीखा है इंटीग्रेटिंग फैक्टर यहां से Integration e to the power of p d x, integration e to the power of p क्या है, x है, तो क्या लिखोगे, integration e to the power of, sorry ऐसे नहीं होता था, इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता था e to the power of integration p d x, e to the power of integration x d x, x का इंटीग्रेशन बताओ, एक्स स्क्वायर बाय टू, क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर बाय टू। तो ये मेरा इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया, मल्टीप्लाई करो तो हम लिखेंगे z into e to the power of x square by two is equal to integration q क्या है, एक्स क्यूब है, तो लिख दो यहाँ पे एक्स क्यूब लिखा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या है, e to the power of x square by two, x square by two किसके रेस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट में, प्लस सी। बस कर लीजिए integrate, z into e is equal to this, z आपका क्या है, z आपने अज्यूम किया था z is equal to minus one by y, तो पुट कर दो यहाँ पे माइनस वन बाई वाई हो जाएगा into integration of, sorry, e to the power of x square by two is equal to integration x cube e to the power of x square by two x के रेस्पेक्ट में प्लस सी। मजेदार है, अब इंटीग्रेशन सॉल्व करना है हमें। चलो इलेवेंथ ट्वेल्थ में चलो चलते हैं, चलो चलो चलते हैं। यहाँ पे मान लेते हैं let m is equal to x square by two, मानने में कुछ जाता है क्या? कुछ नहीं जाता। तो अब क्या करना चाहिए, अब मुझे ये करना चाहिए कि दोनों साइड डिफरेंशिएट कर देना चाहिए। इसको हम लिख सकते हैं d m is equal to one by two, तो छोड़ ही दो, कोई दिक्कत नहीं है। इसका डिफरेंशिएशन हमको पता है ये टू एक्स होता है और इसके बदले हम लिख सकते हैं डी एक्स होता है। टू और टू कट जाएगा, डी एक्स डी एक्स के बदले आप डी एम लिख सकते हो। एक्स डी एक्स ध्यान रहे, एक्स डी एक्स के बदले में आप डी एम लिख सकते हो। तो हम करते हैं इसको, माइनस वन बाय वाई छोड़ दो, e to the power of x square by two है ना, तो उसके जगह हम एम डाल दे रहे हैं, रहने दो, इज इक्वल टू इंटीग्रेशन, यहां पे एक्स क्यूब है तो ए-, एक एक्स हम इसको दे देते हैं, एक ठो एक्स हम इसको दे देते हैं ताकि एक्स डी एक्स हो जाए मेरा। तो हम इसको एक्स स्क्वायर छोड़ देते हैं यहाँ पे, e to the power of x square by two है तो हम एम लिख देते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे एक्स डी एक्स लिख सकते हैं क्या, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? लिख सकते हैं। Minus one by y e to the power of m is equal to integration x square, छोड़ दो इसको, e to the power of m रहने दो, x dx के बदले क्या आएगा, dm आएगा, प्लस क्या आएगा, c आएगा। अब गौर फरमाइए, x square के जगह पे हमको तो 2m दिख रहा है, तो इसके जगह पे हम 2m डाल दे रहे हैं, क्योंकि सब कुछ हमको अभी स्टेप जंप नहीं किए हैं, आपको समझाने के लिए एकदम बारीकी से छोटा-छोटा हर स्टेप कर रहे हैं। तो minus one by y e to the power of m हो गया is equal to integration x square के बदले क्या लिखोगे, 2m लिखोगे। तो यहां पे हम लिख देते हैं two m e to the power of m d m plus c. अब इसको सॉल्व करना है, इस वाले इंटीग्रेशन को सॉल्व करना है। बहुत सारे लोग क्या आईलेट लगा देंगे सर, आंख बंद करके आईलेट लगा देंगे। नहीं नहीं, जरूरी नहीं है। हम आपको टिप्स और ट्रिक्स और टेक्निक्स सिखाए हैं आपको ना इंटीग्रेशन सॉल्व करने का। जब भी दो ऐसा फंक्शन हो जिसमें एक डेरिवेटिव, एक ऐसा फंक्शन हो जिसका डेरिवेटिव करते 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 कहीं पे जीरो आ जा रहा हो, तब आपको आईलेट ताइलेट सब कुछ नहीं लगाना है, आपको लगाना है चेन रूल। तो इसको हम कर रहे हैं इंटीग्रेट, अलग से कर देते हैं इंटीग्रेट, फिर यहां पे हम इसको पुट कर देंगे, ठीक है। तो हम अलग कलर से दिखा दे रहे हैं, ये तो है, इसको रहने दो, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। Minus one by y e to the power of m है, और इसका जो कांस्टेंट है ना उसको छोड़ दो, टू को छोड़ दो। आपको जो इंटीग्रेशन करना है वो करना है m into e to the power of m, इसका आपको इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। और इधर कांस्टेंट है सी, तो रहेगा ही कांस्टेंट। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको देखो हम अलग से सॉल्व करते हैं साइड में, फिर वहां पे हम पुट कर देंगे। जैसे यहां लिखिए नोट, अलग से लिखो integration m d m, sorry integration, m e to the power of m d m. ये आपको सॉल्व करना है, सीखो कैसे सॉल्व करते हैं। चेन रूल ये बोलता है कि अगर दो फंक्शन है तो लिखो यहां पे चेन रूल, जो मेरे पुराने विद्यार्थी होंगे उनको पता होगा, जो नए हैं उनके लिए मैं बता दे रहा हूं। चेन रूल में ये बोलता है कि अगर आपका दो फंक्शन है u और v, हम dx dy सब भूल जाओ, दो फंक्शन है u और v, तो आपको क्या करना है, पहला फंक्शन को वैसे का वैसे छोड़ देना है। क्या बोले, जो पहला फंक्शन है उसको वैसे का वैसा ही छोड़ देना है, मल्टीप्लाई करना है जो दूसरा फंक्शन है इसका एक बार इंटीग्रेशन करके। क्या करके, एक बार इंटीग्रेशन करके। तो पहला फंक्शन को छोड़ दो और दूसरा फंक्शन का एक बार आप इंटीग्रेशन कर दो। तो इसका इंटीग्रेशन को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं सपोज v1 से, समझ लो, नीचे में अगर हम कुछ लिखेंगे तो समझ जाना वो इंटीग्रेशन रिप्रेजेंट कर रहा है, ऊपर में डैश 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 करेंगे तो समझ जाना डिफरेंशिएशन रिप्रेजेंट कर रहा है। क्या किए, दो फंक्शन है आपके पास, पहला फंक्शन को एज इट इज छोड़ दो, दूसरा फंक्शन का एक बार इंटीग्रेशन करके यहां पे लिख दो, बस। अब यहीं से चेन चलेगा। क्या चलेगा? चेन चलेगा। सुनो रूल, ये आपको मिल गया, यहीं से आपको क्या करना है, डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन, अरे undo undo, derivative of first function, first function का आपको डेरिवेटिव लेना है, सेकेंड फंक्शन का आपको इंटीग्रेशन करना है। फिर यहां कुछ भी मिलेगा, कुछ भी मिलेगा, इसका आपको डेरिवेटिव लेना है और यहां जो मिलेगा इसका आपको इंटीग्रेशन लेना है। बस ऐसे ही करते रहना है। अब पूछोगे सर साइन का क्या करें? साइन के लिए यहां पे अगर पॉजिटिव है तो अगला आ जाएगा आपका निगेटिव, ये अगर निगेटिव है अगला आ जाएगा आपका पॉजिटिव। आ गया समझ में? तो हम इसको क्या भरें बताओ? ये u है, इसका एक बार डेरिवेटिव को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लिख देते हैं u डैश, सॉरी अलग कलर से लिखते हैं, व्हाइट से लिखते हैं। ये है, इसका एक बार डेरिवेटिव करते हैं तो लिखते हैं u डैश। U डैश का फिर से डेरिवेटिव करोगे तो क्या होगा, u डबल डैश। V1 है, v1 का एक बार इंटीग्रेशन करोगे तो ऑलरेडी कर चुके हैं v1, इसका फिर से इंटीग्रेशन करोगे तो उसको हम लिख दे रहे हैं v2, इसका फिर से इंटीग्रेशन कर रहे हो तो इसको क्या लिख दे रहे हैं हम, v3। आया समझ में? नहीं समझ में आया तो एग्जाम्पल से देखो। आपके पास एग्जाम्पल है m e to the power of m d m, बस इसका एक लिमिटेशन है, यहां पे लिखो वन फंक्शन वन। एक खासियत बताएं, ये जो स्क्रीन है ना, जब मुझे ट्रेनिंग दिया गया तो उसने बोला कि सर आप इस पे कस के धम धूम धड़म कूद भी जाओगे ना, कुछ नहीं होगा इसको, सीरियसली कुछ भी नहीं होगा। वैसे मैं कैमरा पे टेस्ट नहीं करना चाहता मुक्का मारने का, बट उसने मुझे कॉन्फिडेंस दिलाया कि सर ये जो डिज़ाइन किया गया ना आने वाले समय के लिए, बच्चों के लिए भी डिज़ाइन किया गया, क्लासरूम में रहेगा तो बहुत सारे शरारती बच्चे वगैरह तो हैं, तो जाकर के बोर्ड पे ही ठक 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 करेंगे, इसीलिए इसको डिज़ाइन ही किया गया है कि आप जाकर के कुछ भी करोगे ना, पत्थर भी फेंकोगे कुछ नहीं होगा इसमें, ठीक है। हालांकि मुझे डर लगता है कि अगर थोड़ा कुछ बोला कि नहीं स्क्रैच तक नहीं आएगा सर आपका। इसको बोलते हैं ना डेवलपमेंट इन मटेरियल्स, ये तो मेरा फील्ड है, अच्छी बात है। तो एक पेपर गया इस, इस पर्टिकुलर मटेरियल के लिए, एक पेपर मैं कोशिश करूंगा पब्लिश करने का इस सेंसस के मटेरियल्स पे, ठीक है। एनीवेज आ जाओ, वन फंक्शन शुड बी Such that it its derivative its derivative at some point at some point becomes zero. मतलब कोई एक ऐसा फंक्शन होना चाहिए जिसका आप डेरिवेटिव करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, कभी ना कभी आपका जीरो आना ही चाहिए, तभी ये वाला रूल वैलिड है, वरना नहीं। बोलो क्या लॉजिक है सर? लॉजिक यही है क्योंकि आप तो चेन रूल कर रहे हो ना, कहीं ना कहीं तो आपको रुकना पड़ेगा। तो डेरिवेटिव कर रहे हो तो ऑब्वियसली इंटीग्रेशन कर रहे हो तो उसमें तो जीरो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि आप चीजों को जोड़ रहे हो। जब आप जोड़ रहे हो तो उसको शून्य कैसे बना सकते हो, लेकिन जब आप तोड़ रहे हो तब तो जीरो बनेगा ना। तो जाहिर सी बात है, तो इंटीग्रेशन में तो जीरो नहीं हो सकता, डिफरेंशिएशन में जीरो हो सकता है। तो डिफरेंशिएशन के लिए बोले कि इस दोनों में से कोई एक ऐसा फंक्शन होना चाहिए जिसका derivative at some point zero होना चाहिए। तो दिख रहा है आपको? अब बताइए e to the power of m का डेरिवेटिव कभी जीरो हो सकता है? नहीं होगा। M का डेरिवेटिव क्या जीरो हो सकता है? अरे हाँ हो सकता है, एक बार डेरिवेटिव करोगे तो वन आएगा, अगले बार कर दो जीरो आ जाएगा, बस खेल खत्म। देखो देखो देखो, तो इसमें u किसको लेंगे, v किसको लेंगे? U लेंगे m को। तो क्या से रूल सिखाए? बोले कि फर्स्ट फंक्शन को एज इट इज छोड़ दो, तो फर्स्ट फंक्शन को एज इट इज छोड़ दिया, मल्टीप्लाई कर दिया। सर सेकेंड फंक्शन का एक बार डेरिवेटिव ले लो, e to the power of m है, इसका सॉरी इंटीग्रेट कर दो एक बार, तो इसको इंटीग्रेट करोगे तो क्या होगा, e to the power of m। बस अब आप इसको देखना भी नहीं है, पीछे को भूल जाओ इसका। अब क्या करना है, फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव, तो इसका हो जाएगा इसका डेरिवेटिव मतलब वन, और इसका, इसका डिफरेंशिएशन, इसका इंटीग्रेशन, तो e to the power of m। फिर इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, अरे जीरो हो गया, इसका integration e to the power of m। और कुछ करने का जरूरत है? अरे सब डॉट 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 करते जाओ, सब जीरो हो जाएगा। तो यहाँ प्लस था तो यहाँ माइनस, यहाँ माइनस तो यहाँ प्लस, तो फाइनल क्या बन गया, ये ये बन गया integration m e to the power of m d m, ये है ना, is equal to m e to the power of m minus one into e to the power of m क्या होगा, e to the power of m ही होगा। बस अब इस वाले रिजल्ट को आप उसमें पुट कर दीजिए, बस यही तो करना है आपको। इसका क्या आ गया value, m e to the power of m minus e to the power of m, डाल दो यहाँ पे, यहाँ पे डाल डाल डाल, अरे डाल, Minus one by y e to the power of m is equal to two. इसका क्या होना चाहिए? M e to the power of m minus m, तो ब्रैकेट में डाल दो m e to the power of m minus m, खेल खत्म, ये कर दीजिए प्लस सी। वेरी गुड। क्या ये फाइनल आंसर है? अरे नहीं है। क्या होगा? M को आपने माना था, एक्स स्क्वायर बाई टू को आपने ये m माना था, m के जगह पे डाल दीजिए, तो minus one by y e to the power of x square by two is equal to two, bracket में x square by two e to the power of x square by two minus x square by two plus c. अब ऐसे छोड़ना है तो छोड़ दो, या फिर सिंप्लीफाई करना है तो कर ही दो। Minus one by y e to the power of x square by two is equal to cut छट x square e to the power of x square by two minus cut छट एक्स स्क्वायर प्लस सी। क्या ये वही आंसर है जो आपको यहाँ पे दिया गया था? जरा देखते हैं। एटा की यहाँ पे तो कुछ और ही आ गया, minus e to the power of, um, देख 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 क्या है यहाँ पे, ओ minus sorry m e to the power of m minus e to the power of m, क्या कर दिया मैंने? कभी कभी घोंचू वाला काम हो जाता है अपन से। तो e to the power of m है, e to the power of x square by two है, और ये e to the power of x square by two है। तो आप चाहे ऐसे लिख के छोड़ दें या फिर आप यहाँ पे तो ब्रैकेट में लिख के रखा है, ऐसे लिख के छोड़ दें, आपकी मर्जी है, ठीक है। आप इसको वगैरह वगैरह जो भी काटना हो छाटना हो आप इसको कर सकते हैं। फाइनल आंसर आपका यही है। आ गया समझ में? सफिशिएंट है ये, आपको कॉन्सेप्ट समझाने के लिए ये चीज सफिशिएंट था। ये क्वेश्चन आपका कमेंट क्वेश्चन है। Please solve this question. All of you my dear students, please solve this question and post the answer in the comment section. This is your comment question. ये होमवर्क है आपका।
और आपको अगर मुझे व्हाट्सएप पे दिखाना है आंसर तो आप मुझे व्हाट्सएप पे भी देख सकते हैं, मैं काफ़ी अति प्रसन्न हो जाऊंगा। हालांकि मैं अगर अवेलेबल रहा तो अच्छी बात है, नहीं भी रहा तो कभी मेरे असिस्टेंट रहेंगे ना, तो वो आ, मतलब मैसेज तो मुझे फॉरवर्ड कर देंगे कि अच्छा, मतलब मुझे फीडबैक दे देंगे कि हाँ आज सर आपके स्टूडेंट्स ना होमवर्क भेज रहे हैं, तो मुझे पता चल जाएगा। अगर मैं अवेलेबल रहा तो मैं देख लूँगा। तो ये रहा आपका कमेंट क्वेश्चन, प्लीज़ सॉल्व करिए। सॉल्व करके क्या करना है आपको, आपको मैच करना है कि आपका ये वाला आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इस वाले लेक्चर में मैंने बस दो क्वेश्चन लिया, उसमें से एक मैंने आपको आस्ते आस्ते काफी अच्छे से समझाया है। बस आपको कॉन्सेप्ट समझ जाओ ना भाई बहना, बस कॉन्सेप्ट समझ जाओ। प्रैक्टिस सेशन नहीं है ये, प्रैक्टिस सेशन आपका होगा कोर्स कंप्लीट करने के बाद, या फिर जो आप सीख लियो कॉन्सेप्ट आप बुक से वगैरह वगैरह करोगे, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको बस कॉन्सेप्ट दिखा रहा हूं क्योंकि बहुत सारी चीजें पढ़नी है ना, तो कैसे होगा, करना है। तो ये था आपका लेक्चर बर्नौली इक्वेशन पे। यही है रूल्स एंड रेगुलेशंस, और भी कुछ एक्स्ट्रा अननेसेसरी स्टफ्स आपको नहीं करने हैं, आपको यही रूल्स एंड रेगुलेशंस लगाना है और क्वेश्चन को सॉल्व करना है। I hope समझ में आ गया होगा आज का लेक्चर। मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।